तो यूटी फैमिली इनको मेरा गहर पसंद आ गया तो ये मेरे घर की फोटो ले रहे हैं अंकल गया हुआ? क्या हुआ? अच्छा अच्छा बैठा अंकल? ओके तो अंकल जी को मेरे गहर का मॉडल बहुत ही पसंद आया अच्छा यूटी फैमिली हालो नुश्का दोस्तों जैशिंका क्या हाल चाल आपके? आई हो मैं यूटी फैमिली मस्त होगी मैं अग्दम ठीक हूँ तो आज मैं और नाने जी जाएंगे यहां पड़ोस के महले में वहां पे धाम है तो वहां पे राजमाग, कड़ी, चावल बड़ा कुछ बनेगा वहां पे तो हम आज धाम खाने वाले हैं तो मैं नानी एकदम तयार हैं कि अग्दम तयार हैं तो चले चलते हैं यूटीव कर दो हाय एकर दो हाय है यसाण आ रहा ये ऑली खारो है सारे खारे अहीं बूछा आ बूछा शाव है खार हुआ खारे जो एक जो भ när हमाल कर है हा तो नानी पूछ रहे मेरी यूट्यूब हैमिली को कि आप सब ठीक हो खर रहे हैं खर रहे हैं आप ठीक हो तो भी चलते हैं नीचे लेके चलती हूं आपको और इस व्लॉग को भी स्टार्ट करते हैं तो चलो खत्रों के खलाड़ी तो में अब मैं टरी दिकेश रहे हैं तेरी तका अब जापने को लेकि एडिये इंडे और इंडे वारी चुगरी दिमाच बास मों यादब बॉल्लण खत्रों के खिलाड़ी सीजन टन चलो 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 फिर मैं जाओंगी नीचे मेडिया में जाओंगी चलो चलो जाओंगी ना तो यूटीव फैमिली मेरे योर सेंगी यूटीव फैमिली के लिए और हमारी हाँ सेबों का सीजन भी ओफ हो चलाया है तो सेब भी थोड़ा थोड़ा देखे खराब हो रहे है ना तो इसको कट कट करके खाना पड़ेगा और अभी मैं लेंटर पे चलते हूं मैं मासी जी ने जो मक्या रखी हुई है उनको थोड़ा दूप में सुखाते हैं अब आप अब जो चाची जी है उनको देखे आते क्योंकि उनका भी बेबी होने वाला है तो हैसे रहेगा यह खाने के लिए तो अभी बहले देखे आती हूं यह लो आपके लिए सेब ठीक है कट करके खा लियो तो यह रही प्लेट और शोरी तो चलिए चलते हैं और देखे आते हैं यह लो तो यूट्यू फैबली अभी मैं दवाई लेने आई हूं जैसा कि पश्चों में आजकल यह वाला डिजीज चला हुआ है तो प्लीज आप भी अपने पश्चों का ध्याव रखें और दादू किये इंजेक्शन बस ओके थेंग्यू दादू तो यह हा निम्बू का बूटा और इस पे बड़े सारे छोटे छोटे निम्बू लग चुके हैं तो अभी फिलाल इनका साइज छोटा ही है तो इनको बड़ा होने देते हैं ना फिर विटामिन सी की कमी पूरा करेंगे तो बड़े सारे लगे हुए हैं इस साइड से भी पूरा भरा हुआ है तो भी पूरा बदल चुका है और धाम धूम खाके तो आ चुके हैं बट यूट्यू फैमिली आप मौसम देखिए लगता है थोड़ी देर में फिर से बारिश की बूंदा बानी होगी तो फान आएग और उपर आप टॉप पे देखें उपर तो बर्फ पड़ गई है तो मुझे भी इंतजार है यहां पर बर्फ पता नहीं कब पड़ेगी तो अभी चलते हैं वापिस घर की और यूट्यू फैमिली साइड जो सामने एरिया है ना इस साइड लाइट ही नहीं होती तो बहुत ही दुखत बात है यह और यहां पर लाइफ बहुत ही मुश्किल है क्योंकि रोड राड भी नहीं है तो वह बर्फ भी साइड ज्यादा पड़ती है एक्दम पहाड को टच करते हैं उपर टॉप पे हैं साइड तो अभी चलते हैं तो यह रहे अंग्रेजी देशी मुर्गे इसको ठंड लगी है शीता फूंत कुकुडबायो शेयन पॉना आरा ना इसलिए और खराब मौसम में आप मेरे काम का व्यू देखिए थोड़ा ऐसे दिखाते हैं यह कुछ इस हिसाब से और हवा एक दम थंड वाली थंडी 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 लगी है तो आज केजी एफ त्री का रॉकी भी आया है केजी एफ रिटरंस तो केजी एफ रिटरंस फिर से दादी दादी हाथ देड़े बीडी फूख रहे थे उदर यह दिखो यहां फैक दी दूर के पास तो केजी एफ का रॉकी बीडी फूखते हुए बार बार हां होर दादी ढांट रहे है मुझे यूट्यू फैमिली हो तो दादी को ठंड हो रही है तो इसलिए मैंने दादी के लिए हीटर लगा दिया इदर और हीटर की सेक में तो यह रही पांगी की ठांकी और यह सि तो मेरी यूट्यू फैमिली ने भी यह देखी होगी और स्वाद में यह एकदम टेस्ट आपको क्या ही बदाएं एकदम यमी यमी वाला होता है और अभी सद्यों के टाइम में यह खाए जाती है और अभी केले फिलाल मैं भी इसको खाऊंगी तो पहले में एक निकाल के ब दिखती है यह और अंदर से यह ऐसी दिखती है और अभी में इसको खाऊंगी तो पहले मेरी यूट्यू जो यूट्यू फैमिली है वो टेस्ट करेंगे ला उसके बाद मैं करूंग इसको टेस्ट अब यही थाज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा अगर व्लॉग पसं करेंगे जामा तदी